Dear students, I am Kaisar shahmeeri. Today's topic is biodiversity. What is biodiversity? Bio diversity किसको कहते हैं? ये Bio diversity वर्ड सबसे पहले 1986 में वाल्टर जी रोजन ने दिया है, क्योंकि हमारे अंग्रेज़ी में एक अल्फाज है डाइवर्सिटी, यानी बहुत सारे डिफरेंट, लेकिन इस वर्ड को अब लाया गया है Bio diversity में, यानी लिविंग ऑर्गेनिजम्स इस कायनात में बहुत सारे हैं, डिफरेंट है, तो उनके बारे में इसका मकसद क्या है। यानी ये वर्ड है बायोस, जिसका मकसद है लाइफ। लाइफ को हमने कई बार आपको सिखाया, जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ परफॉर्म करता है उसको लाइफ कहते हैं। और डाइवर्सिटी डिफरेंट, मुख्तलिफ, मीन्स वैरायटी ऑफ डिफरेंस, यानी एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म से मुख्तलिफ है। इस तरह से इस कायनात में न जाने कितने प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, दोनों Bio diversity में आ जाते हैं। It is life of plants and animals, यानी उनकी variety, various forms, different structures. जैसे कि हमारे पास एनिमल्स हैं, एक एनिमल दूसरे एनिमल से मुख्तलिफ है, कैरेक्टर्स में, हैबिटेट में, हर एक चीज़ में। द होल वर्ल्ड जिसमें जनरली बहुत सारे प्लांट्स एनिमल्स हैं, उनको Bio diversity में लाया गया, तो उन्हीं की स्टडी, एनिमल्स और प्लांट्स की स्टडी को हम कहते हैं Bio diversity. यानी मुख्तलिफ ऑर्गेनिज्म मुख्तलिफ हैबिटेट्स में रहते हैं। एक एनिमल हवा में रहता है, एक एनिमल पानी में रहता है, एक जंगल में रहता है, एक पानी के नीचे रहता है, उसी को बोलते हैं डाइवर्स। और इकोसिस्टम, डाइवर्स इकोसिस्टम है हमारे पास, जहाँ दो ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म और प्लांट भी हो, लिविंग भी हो, नॉन लिविंग भी हो। फॉर एग्जांपल हम लेंगे फ़िश। फ़िश खुद ब खुद लिविंग है, लेकिन रहती है पानी में, पानी उसके लिए बन गया नॉन लिविंग। इन दोनों को रिलेशंस को हम कहते हैं ecosystem, relationship between living and non living. इसका मतलब जो भी कोई ऑर्गेनिज्म इस कायनात में है, जिस हैबिटेट में रहता है, वो इंडिपेंडेंट नहीं है, वो इंटरडिपेंडेंट है उस माहौल पे जो माहौल उसके लिए बहुत ज़रूरी है। इस तरह से इस कायनात में हमारे पास साइंटिस्ट ने रिसर्च करके बता दिया है, हमारे पास मिलियंस ऑफ स्पीशीज़ है, प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं। छोटा प्लांट, बड़ा प्लांट, उससे भी बड़ा प्लांट, पानी में भी प्लांट्स है, डेजर्ट्स में भी प्लांट्स है, ज़मीन पर भी प्लांट्स है। इस तरह से हर एक चीज़ का एक यूनिक कैरेक्टर है, अलग है, डिफरेंट है। उस यूनिकनेस को हम कैसे समझते हैं, इसलिए Bio diversity में हमें ये सब चीज़ें सीखने पड़ते हैं ताकि हम घर बैठे हज़ारों लाखों एनिमल्स एंड प्लांट्स की स्टडी कर सकते हैं। ये देखो हमारे पास कुछ एनिमल्स हैं, एक एनिमल दूसरे एनिमल से किस तरह डिफरेंट है। आपने देखा होगा अगर हम बिल्ली लेंगे, कुत्ता लेंगे, घोड़ा लेंगे, जिराफ लेंगे, एक दूसरे से इनके कैरेक्टर्स किस तरह अलग अलग। ये देखो आपने देखा होगा, सुना होगा, वेल पानी में रहती है, जिराफ जंगल में रहता है, बॉडी कैरेक्टर्स अलग अलग है लेकिन दोनों लिविंग है, इसलिए हमारे एनिमल डाइवर्सिटी में आते हैं। इसी तरह प्लांट्स हैं, इनको हम बोलते हैं प्लांट डाइवर्सिटी, यानी प्लेंटी। प्लेंटी हो गए ग्रीन प्लांट्स, कोई हर्ब है, कोई श्रब है, कोई ट्री है, कोई ग्रीन है, कोई नॉन ग्रीन है, कोई पैरासाइट है, कोई जंगलों में होता है, कोई डेजर्ट्स में होता है, लेकिन कैरेक्टर्स अलग अलग हैं। इस तरह से वक्त की अहम ज़रूरत पड़ी इस यूनिकनेस को समझने के लिए कि हम क्या करें। वक्त की ज़रूरत पड़ी साइंटिस्ट्स को इस ब्रांच को, इस साइंस को एडवांस करने के लिए हमें ज़रूरत पड़ी क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन का मतलब होता है grouping, categories, classify organisms on the basis of their body characters. अब ये कैरेक्टर ऑफ स्पीशीज़ को स्टडी कर सकते। तो ये सवाल सबसे पहले किसको आया दुनिया में? ये था सबसे पहला शख्स कौन था? फादर ऑफ biology, जिसको हम कहते हैं एरिस्टोटल। इसके जहन में सवाल आया कि किस तरह हम एनिमल्स को क्लासीफाई कर सकें। उसने एनिमल्स को दो हिस्सों में डिवाइड किया। एक एनिमल्स that can fly, जो उड़ सकता है, इसी तरह वो एनिमल्स जो उड़ नहीं सकते। फॉर एग्जांपल आपने इन एनिमल्स को देखा होगा, पेंगुइन है एंड पिजन है। पिजन उड़ता है लेकिन पेंगुइन नहीं उड़ता है, उसको हम बोलते हैं फ्लाइंग बर्ड, उसको बोलते हैं नॉन फ्लाइंग बर्ड। और कुछ बर्ड्स ऐसे होते हैं जिनको हम बोलते हैं रिड्यूस्ड फ्लाइंग बर्ड्स। जैसे आपने डोमेस्टिकली मुर्गी देखी है, वो उड़ती नहीं हवा में, थोड़ा सा उड़ती है। तो इस तरह से उसने स्टार्ट किया, शुरुआत की इन कैरेक्टर्स को समझने के लिए किस तरह हम इनकी ग्रुपिंग कर सके। इस तरह से हमारे सामने भी एक इशू हो गया, साइंटिस्ट के सामने भी इशू हो गया, इतने सारे variety of animals, various species को कैसे एक ही ग्रुप में ला सके ताकि हम घर बैठे इनकी स्टडी कर सके और हमारा पढ़ना आसान हो गया। फॉर एग्ज़ाम्पल सम इंडिविजुअल्स, कुछ ऐसे कैरेक्टर्स है जो रिजेंबल करते हैं लेकिन बाकी कैरेक्टर्स की वजह से इनको हमने एक ग्रुप नहीं किया। अरे यहाँ स्टार फिश है, स्टार फिश भी पानी में रहती है, वेल भी पानी में रहती है, लेकिन बॉडी कैरेक्टर्स अलग अलग है, रिजेंबलिंग कैरेक्टर्स नहीं है, मेटाबॉलिज्म उनमें भी है, इनमें भी है। इस तरह से इस मसले को हल करने के लिए मज़ीद ज़रूरत पड़ी कि कैसे इनको क्लासीफाई किया जाए। तो आया दुनिया में एक और टेक्सानमिस्ट जिसका नाम था कैरोलस लिनस पॉल। यह सबसे पहला टेक्सानमिस्ट, इसका नाम पड़ गया फादर ऑफ टेक्सानमी। इसने सबसे पहले एक इशू बना दिया कि दुनिया में बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं और हर लैंग्वेज में अलग अलग नाम है हर एक प्लांट का, हर एक एनिमल का। तो उसने क्या किया, उसने सबसे पहले दे दिया नॉमेनक्लेचर। उसने बोला दुनिया में हज़ारों करोड़ों लैंग्वेजेस हैं, एक ऑर्गेनिज्म का नाम मुख्तलिफ़ ज़बानों में मुख्तलिफ़ है, लेकिन हमें ऐसा सोचना चाहिए जिसे हम इनको एक नाम दें। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे पास एक बर्ड है पिजन, इसको हम अंग्रेज़ी में पिजन बोलते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में। अगर हम इसको स्पेनिश में बोलेंगे इसको बोलते हैं पालोमा। अब अगर हम इसको आ, बोलेंगे अपने कश्मीरी में इसको हम बोलते हैं कोतुर। अगर हम उर्दू में बोलेंगे इसको हम बोलते हैं कबूतर। So it has different names in different parts of the world in different language. अगर जापानीज़ में बोलेंगे इसका अलहदा नाम है। लेकिन फिर लिनस पॉल ने क्या किया, इसने दे दिया international name, scientific name, that is called Columba livia. ये बन गया इस कबूतर का, इस कोतुर का इंटरनेशनल नेम, ताकि दुनिया का कोई भी शख्स, कोई भी स्टूडेंट इसको एक नाम से पढ़ सके। That is binomial nomenclature. मुझे उम्मीद है आपको यहाँ तक अच्छी तरह से समझ आया होगा कि किस तरह से लिनस पॉल ने फिर पांच हिस्सों में इसको डिवाइड किया, यानी international code of botanical nomenclature. उसमें क्या किया उसने, दुनिया में जितने भी प्लांट्स हैं, चाहे हर्ब है चाहे श्रब है, उसको एक कोड दे दिया, एक नाम दे दिया इंटरनेशनल, तो बन गया ICBN, international code of botanical nomenclature. यानी आप कह सकते हैं दुनिया में जितने भी प्लांट्स हैं आपको हमेशा उनकी स्टडी बाइनोमियल सिस्टम से करना है। उनका नाम आपको साइंटिफिक नहीं, इंग्लिश नहीं, बल्कि बायोलॉजिकल नेम देना है। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं, हमारे यहाँ आम तौर पर हम इस्तेमाल करते हैं एक प्लांट जिसको पी प्लांट बोलते हैं। पी प्लांट को हम बॉटनी में कहते हैं पाइजम सटाइवम। आगे दो नाम, पाइजम आ गया पहला, दूसरा आ गया sativum, that is botanical nomenclature. इसी तरह दुनिया में जितने भी एनिमल्स हैं, क्योंकि हम इस वक्त एनिमल डाइवर्सिटी ज़्यादा डिस्कस कर रहे हैं, तो उनका नाम पड़ गया international code of zoological nomenclature. इसी तरह दुनिया में है बैक्टीरिया, बहुत सारे स्पीशीज़ बैक्टीरिया के जिनको हम पैथोजन्स भी बोलते हैं, जो बीमारियां पैदा करते हैं, हवा में भी हैं, पानी में भी हैं, ज़मीन में भी हैं, प्लांट्स में भी हैं, एनिमल्स में भी। तो उन सब को हमने एक नाम दे दिया। For example international code of bacterial nomenclature के फॉर एक एग्जांपल हम आपको दिखा बता सकते हैं, हम दूध को दही बनाते हैं, ये हमें बनता है एक बैक्टीरिया से, उसको बायोलॉजिकल नेम हमने दिया लैक्टोबैसिलस। ये लैक्टो क्योंकि ये लैक्टोज से निकला, क्योंकि दूध में लैक्टोज होता है, शुगर होता है, तो बैसिलस इसकी स्पीशीज़ है। इस तरह से बन गया international code of bacterial nomenclature. इसी तरह से international code of viral nomenclature, जैसे कि प्रेजेंट हालात हमें पता है, वायरस एक ऐसा ऑर्गेनिज्म नहीं है, ये इन बिटवीन लिविंग होता है, एक पार्टिकल होता है। जब ये लिविंग सेल के अंदर आ जाता है तो ये ज़िंदा हो जाता है और इन्फेक्शन पैदा कर देता है। इनकी भी दुनिया में न जाने कितने स्पीशीज़ है, इनको भी हमने किस कोड में लगा दिया, international code of viral nomenclature. इस तरह से पांचवा हमारे पास है जो हम प्लांट्स पैदा करते हैं, जिनसे हम प्रोडक्शन हासिल करते हैं, राइस या बाकी फ्रूट्स वेजिटेबल्स, उनको भी हमने एक ख़ास नाम के दायरे में रखा है। That is binomial system, international code of nomenclature for cultivated plants, जिनको हम अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं। जैसे हम हमें बहुत सारी चीज़ें ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरत होती है। मुझे उम्मीद है, I hope today's lecture is very useful and beneficial for you. Any doubt, कोई भी शक होगा आपको किसी भी चीज़ के बारे में, we will discuss it later on, और you can message the coordinator of the <clears throat> center, तो उसके बारे में आपको उसकी वजाहत की जाएगी। Thank you very much.